काले गोरे का भेद नहीं, हर दिल से हमारा नाता है। सभी साथियों को बहुत बहुत नमस्कार। इस वक्त मैं मौजूद हूं उत्तर प्रदेश के महोबा की धरती पे। ये आल्हा उदल की धरती है और आज यहां बहुत सारे युवा भाई बहन से मिल रहा हूं। सबसे पहले मैं चाहूंगा सभी को दिखाएं और जोरदार तालियां सभी लोग बजाएं। जोरदार तालियां सभी लोग बजाते रहें। ये सभी युवा भाई बहन डायरेक्ट सेलिंग की दुनिया में धमाका मचा रहे हैं। जोरदार तालियां। Thank you, thank you so much. तो साथियों आइए सभी युवा भाई बहन से बातचीत करते हैं, मुलाकात करते हैं, आखिर ये डायरेक्ट सेलिंग क्यों कर रहे हैं। इनके पास तो रास्ता है, ऑप्शन है दिल्ली, बंबई, कलकत्ता, हावड़ा कमाने की और दूसरा रास्ता सरकारी नौकरी में जाने की। तो ये दोनों को छोड़कर डायरेक्ट सेलिंग क्यों कर रहे हैं? और यहाँ जैसे कि मैंने कहा कि काले गोरे का भेद नहीं, हर दिल से हमारा नाता है, क्या वास्तव में ये बात चरितार्थ करता है ये डायरेक्ट सेलिंग? तो सबसे पहले बातचीत करता हूँ। मैम नमस्कार, क्या नाम है आपका?
नमस्कार, मेरा नाम बिंदु भूमिया है और मैं एमपी के डिस्ट्रिक्ट कटनी से बिलोंग करती हूँ सर।
कटनी से बिलोंग करती। पिताजी क्या करते हैं?
सर जी मेरे पिताजी नहीं हैं।
पिताजी नहीं हैं, तो आप डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस कर रही हैं, कैसा लग रहा है?
नहीं हैं। जी सर। बहुत अच्छा लग रहा है सर।
इस बिजनेस से आप वास्तव में मालिक बन पाएंगी?
जी सर।
लेकिन मन तो आपका बार बार टूट जाता होगा, बिखर जाता होगा, थक जाता होगा, हार जाता होगा कि छोड़ो बिंदु, रहन दो, अब नहीं करना, चलो घर चलते चूल्हा चौका करते हैं।
फिर भी सर उम्मीद है।
उम्मीद है?
जी सर.
यहाँ कोई भेदभाव, जात पात, ऊंच नीच, काला गोरा, छोटा बड़ा, लंगड़ा लूला, कुछ भी नहीं, सभी एक दूसरे से प्यार करते हैं और बिजनेस सभी आगे बढ़ते हैं।
No no sir. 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 Yes sir. जी सर।
लोगों को क्या कहना चाहेंगी?
मैं तो यही कहूँगी कि जो ये डायरेक्ट सेलिंग है बहुत ही शानदार बिजनेस है और यदि यहाँ पे जो भी गर्ल्स या बॉयज़ जो भी यदि शिद्दत से करेगा, दिल से करेगा, ज़रूर वो अपने सपनों को और ये और यहाँ से कामयाब होगा।
क्या बात है। आइए इधर भी कुछ लोगों से बातचीत करते हैं। क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम निरंजन सिंह हुआ, डिस्ट्रिक्ट उमरिया, स्टेट एमपी से बिलोंग करते हैं।
लेकिन बहुत लोग आपको बोल देते हैं भैया छोटे से हो, काम वाम नहीं कर पाओगे, सफल नहीं हो पाओगे, जाके दिल्ली बम्बई कमाओ, तब तो आपका मन उदास हो जाता होगा।
ऐसा सर पहले होता था बट अब नहीं होता है।
पहले होता था, अब क्यों नहीं होता है?
अब इसलिए नहीं होता है सर कि पहले रिजल्ट नहीं था, अब रिजल्ट है।
रिजल्ट मिल रहा अब।
Yes sir.
चलिए सर नमस्कार, क्या नाम है सर आपका?
नमस्कार सर, मेरा नाम अजय कुमार पंद्रे सर।
तो सर मैं आपसे जानना चाहूंगा, सर आप इस बिजनेस के अंदर क्यों आए हैं सर?
सर मैं इसलिए आया हूँ सर क्योंकि बाहर की दुनिया में एक इंसान पढ़ाई भी कर सकता है, पैसा भी कमा सकता है, लेकिन बट सर यहाँ इस इंडस्ट्री में आने का वजह ये है कि यहाँ पर मैं अपना नाम रोशन कर सकता हूँ, प्लस इसके साथ साथ कई लोगों को मैं कामयाब भी कर सकता हूँ, मैं भी कामयाब हो सकता हूँ। और उसके साथ साथ देखा जाए तो बाहर की दुनिया में सर पहचान नहीं बना सकते, तो यहाँ हाँ, तो पहचान यहाँ पे बन सकती है।
पहचान नहीं बन सकती, सबसे बड़ी बात है पहचान नहीं बन सकती।
यस सर, बहुत ज़बरदस्त सर।
क्या बात है। नमस्कार सर, आपका क्या नाम है?
नमस्कार सर, मेरा नाम है सुनील सिंह, जिला उमरिया, मध्य प्रदेश से बिलोंग करता हूँ।
उमरिया से बिलोंग करते हैं आप।
जी सर।
तो आप मुझे बताइए आपको बिजनेस में सबसे अच्छी बात क्या लगी और आप क्यों टिके हुए हैं?
जी सर, मुझे सबसे अच्छा ये लगा है कि देखिए अपने जनरेशन को यानी कि चेंज करने का बहुत अच्छा यानी कि मौका मिला हुआ है। यानी कि यानी कि मैं यदि अच्छा से यानी कि इस काम को करूँगा तो अपने जनरेशन को बहुत अच्छे से मतलब चेंज कर पाऊँगा सर।
अपने जनरेशन को चेंज कर पाएंगे।
जी सर।
चलिए नमस्कार सर।
नमस्कार सर।
तो मैं आज यहाँ बहुत सारे लोग हैं, कुछ बीच बीच में परीक्षाएं भी लेता रहूँगा डायरेक्ट सेलिंग के बारे में, उनको कुछ पता भी है, है कि नहीं है। अपना टेस्टमनी दीजिए, अपने बारे में बताइए आप।
सर मेरा नाम प्रदीप कुमार रावत और मैं मध्य प्रदेश के खूबसूरत ज़िले कटनी से बिलोंग करता हूँ। जी सर।
और घर परिवार के लोग क्या करते हैं?
घर परिवार के लोग पिताजी किसान हैं और माता भी मतलब माता जी भी मजदूरी करती हैं।
हाँ जी। मजदूरी करती गृहिणी है।
जी सर जी सर।
तो आपको भरोसा इस धंधे में आप अच्छा कर लेंगे?
यस सर, पूरा कॉन्फिडेंस है।
पूरा कॉन्फिडेंस है?
Yes sir.
चलिए, इतनी बड़ी सभा है, पहले दिखा दीजिए, एक बार फिर दिखाइए। मैं कह रहा हूँ इतनी बड़ी सभा यहाँ पे है, लगभग पचास साठ लोग यहाँ मौजूद हैं। इनको एक बार फिर से दिखाएं, चारों तरफ दिखाएं, यहाँ पे ये सारे लोग यहाँ मौजूद हैं और इसी बीच में आप खड़े हैं। चलिए आप अपने बारे में, चलिए आप कैसे शुरुआत कैसे करेंगे, अपना अपना इंट्रोडक्शन यहाँ पे आपको देना है।
जी सर, मैंने या इस बिज़नेस को ज्वाइन किया था करीब वही मार्च उनतीस मार्च को।
हाँ जी।
आज देखा जाए तो कम से कम डेढ़ तीन साढ़े तीन महीना मेरे को हो रहा है और यहाँ पे काम करके मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि लोग बाहर पे काम तो करते हैं, लेकिन बाहर पे काम करते हैं लोग, लेकिन मजबूरी में काम करते हैं।
हम्म।
लेकिन यहाँ पे जो काम करने को मिला, जो मैंने यहाँ से सीखा और यहाँ पे काम कर रहा हूँ, बहुत खुशी से काम कर रहा हूँ और मुझे बहुत मज़ा आ रहा है।
मजा आ रहा है, शौक से कर रहे हैं।
यस सर. Yes sir.
क्या बात है, क्या बहन शौक से आप भी काम कर रही हैं?
Yes sir.
आप तो यहाँ सोच रहे होंगे चूल्हा चौका से छुट्टी पा के आराम से बैठ के खाएंगे, क्या दिक्कत है ऐसा?
No sir.
फिर काम कर रही हैं, कैसा रिस्पॉन्स है?
Yes sir. सर मेरे को यहाँ काम करने में बहुत अच्छा लगता है।
कितना समय हो गया आपको काम करते हैं?
सर मेरे को करीबन एक साल हो गए।
एक साल हो गया। एक साल में आपने क्या सीखा, क्या पाया, क्या गंवाया, अगर आपसे पूछूं तो क्या बताएंगे आप?
सर मैं यहाँ जब से आई तो मेरे को तो यहाँ सबसे अच्छा बहुत अच्छा लगा कि जो यहाँ हमारे छोटे बड़े यहाँ कोई भेदभाव नहीं किया जाता, यहाँ सभी का रिस्पेक्ट किया जाता है। और जो मैं घर में जो सीख मेरे को नहीं मिली, जो भी नॉलेज मेरे को स्कूल से नहीं मिला, मुझे यहाँ नेटवर्क मार्केटिंग से मिला सर।
तो आपसे मैं एक चीज़ और जानना चाहूँगा, ड्रीम लिस्ट के बारे में आपको पता है कुछ?
Yes sir.
क्या है ड्रीम लिस्ट?
सर मेरा सपना है कि मैं यहाँ अच्छा काम करूँ, सक्सेस हूँ और अपने माता पिता को खुशी से रह सकूँ सर, क्योंकि मेरे माता पिता किसानी का काम करते हैं।
अपने माता पिता खुशी से रख सकूँ, किसानी का काम करते हैं।
Yes sir.
नमस्कार मैम।
नमस्कार सर।
मैम ये कर लेंगे लेकिन आप नहीं कर पाओगे।
कर लेंगे सर जी, सेल्फ कॉन्फिडेंस है।
सेल्फ कॉन्फिडेंस है।
Yes sir.
ये कहाँ से आया सेल्फ कॉन्फिडेंस, कहाँ से आया?
सर जी जब हम यहाँ पे आए हैं तभी सीखे हैं कि खुद पर विश्वास करेंगे तो हम ज़रूर कर लेंगे, क्योंकि हमें गाइडलाइंस करने वाले इतने अच्छे जो कि मार्गदर्शक सर मिल गए हैं।
तो मुझे एक चीज बताओ, ये सारे लोग जो आप सब लोग जो ये बोल पा रहे हो, क्या इसके पहले भी आप लोग बोल पाते थे ऐसे ही? ऐसे ही आप लोग तेजी के साथ और साफ साफ शब्दों में क्या बोलना चाहिए और कैसे बोलना चाहिए पता था? नहीं पता था, लेकिन यहाँ से आप लोग कर पा रहे हैं। सर आइए, नमस्कार। मूछ बड़ी खतरनाक है, मूछ के लिए आप भी मुझे लगता है यहाँ जाने जाते फेमस हैं आप।
जी नमस्कार yes sir yes sir. Yes sir yes sir.
तो मैं आपसे जानना चाहूँगा सर कि आपको तो बहुत सारे लोग तरह तरह की बातचीत करते होंगे, आप क्या बोलते होंगे?
जी सर जी सर ऐसे बड़े सारे लोग जो मुझे उल्टा पुल्टा भी बोला है आने से पहले।
अभी बहुत सारे लोग कमेंट में बोलेंगे देखो टोपी लगाया सर के ऊपर टाई टाई लगा करके, हाँ?
यस सर तो लोगों का काम है सर बोलना जैसे होता है ना एग्जाम्पल जैसे कुत्ता होता है कुत्ता बोले भौंकना काम है लेकिन एक कुत्ते कैसे तो भौंकता रहता है लेकिन जानवर खा के चला जाता है।
तो चलिए एक बार हम लोग एक, एक कहावत दोहराते हैं, कुत्ता भौंके हजार, कुत्ता भौंके हजार।
तो मैं बता दूं ये लोग क्या बोल रहे हैं, कुत्ता चले बाजार, अरे सॉरी, कुत्ता भौंके,
हाथी चले बाजार कुत्ते भौंके हजार।
हाँ, तो कुत्ता भौंके हजार और हाथी चले बाजार, ये बोल रहे हैं। तो आपको कोई बुरा नहीं लगता इस काम में?
नो सर, नो सर,
कहीं से लगा कि कोई गड़बड़ी, कोई ऐसा चीज है, सिस्टम है?
ना कोई गड़बड़ सर, बहुत अच्छा ज़बरदस्त है सर, क्योंकि आज बिजनेस में आकर के मैं बहुत खुश हूँ, बहुत ज़बरदस्त हूँ। और मुझे बोलने का टेक्निक इस बिजनेस से मैं एक चीज़ और बताऊँ सर, इस डायरेक्ट सेलिंग से जो लोग काम करता है ना, इस डायरेक्ट जैसे मान लो जो लोग व्यक्ति काम करके एक साल दो साल तीन साल करने के बाद इतना एक्सपीरियंस आ जाता है। एक जैसे एक वकील होता है, एडवोकेट, एडवोकेट वकील का काम होता है बोलना, जितना वो बोलेगा उतना अच्छा पैसा कमाएगा। अगर वकील नहीं वकालत नहीं करता है तो एक भी रुपया नहीं कमा सकता। एक यस सर,
अपनी दलीलें पेश करनी होगी, ऐसे डायरेक्ट सेलिंग के अंदर अपनी दलीलें पेश करनी होती है, लोगों को समझाना होता है, मुर्दों को जिंदा करना होता है, डूबे हुए को निकालना होता है, फंस फंसने फंसाने की बसने फंसाने का
यस सर, यस सर, यस सर, यस सर, बिल्कुल। नो सर, फंसने फंसाने फंसने फंसाने वाले वो लोग सोचता है जो कभी करता नहीं। एक तो फंसने फंसाने लोग ऐसे भी लोग होता है इस दुनिया में, ऐसे लोग भी होता है, लोग बोलता है फंसने फंसाने काम है, चलो ठीक है, लोग बोलता है फंसने फंसाने काम है, लेकिन ऐसा कौन सा काम है बिगर फंसे लोग लोग शादी करता था जब बंधन बात है वो भी फंसता है,
करता नहीं, फंसता है। क्या बात है।
वो भी तो फंसता है सर।
<laughs>
वो फंसेगा, वो उस शादी के बंधन में जब फंसेगा तब तो अपनी जिंदगी को चला गया आगे। जब तक शादी के बंधन नहीं फंसता है, जब तक एक दूसरे के साथ नहीं रहता है।
तो मैं आप सबसे जानना चाहूँ, फंसना अच्छा या खराब है? फंसना चाहिए सबको। कहा जाता है जो फंसेगा वही हंसेगा, तो एक बार आप लोग हंसेंगे, जोरदार हंसिए। <laughs> क्या बात है।
जी सर, जी सर, अब मैं भी इस अब जब से आया हूँ, मैं खुद इस जगह में काम कर रहा हूँ और मेरे साथ मेरी वाइफ भी है।
हाँ,
सबसे खुशी की बात है मेरे वाइफ भी, जी सर, मैं अपने वाइफ, मेरी वाइफ सर, मेरी वाइफ जब ये जी sir,
हस्बैंड वाइफ दोनों लोग यहाँ मौजूद हैं। आपकी वाइफ बुलाइए। <laughs> Okay, thank you ma'am. नमस्कार मैम।
नमस्कार सर।
तो मैम आपसे जैसे ये ततड़ा के गोली तरह की बात कर रहे हैं, क्या आपसे भी ऐसी ही बात करते हैं?
यस सर.
ऐसे आपसे बात करते हैं, प्यार से बात करते हैं।
नो सर, प्यार से बात करते हैं।
अब मैं आपसे जानना चाहूंगा कि ये बिजनेस करके आपको अच्छा लग रहा है?
Yes sir. जी सर, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे बिज़नेस।
ऐसा तो नहीं लग रहा कि इनको कभी आप चुप्पे सलाह देती हो कि इससे अच्छा जाके नौकरी करिए, पता नहीं किस काम में फंस गए, मुझे फंसा दिए, कभी ऐसा लगता है आपको?
नो सर, हम तो यही बोलते हैं जब तक हम अपने सपनों को पूरा नहीं करेंगे तब तक यहाँ से हम नहीं जाएंगे।
सपनों को पूरा करना है।
Yes sir.
आपको लग रहा है डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस आपके सपने पूरे करेंगे?
Yes sir, direct selling business ये ऐसे बिजनेस है जहाँ से हम हर एक सपने को पूरा कर सकते हैं और अपने फैमिली वाले को बेहतर रख सकते हैं।
अरे वाह, आप तो हस्बैंड वाइफ दोनों लोग मिलकर सपने पूरे करना चाहते हैं डायरेक्ट सेलिंग से,
ये yes sir.
yes sir, यस sir,
पूरे हो भी रहे हैं? कोई सपना पूरा किया अभी तक ही नहीं?
Yes sir.
यस सर.
कौन सा सपना है?
सपना एक ऐसा है सर, हम जब तक यहाँ कुछ एक ऐसा बड़ा ड्रीम बना करके जब तक उसे पूरा नहीं कर सकते हैं, जब तक अभी हम लोग घर अभी तक गए भी नहीं हैं। यहाँ कुछ एक ऐसा जो हमारा ड्रीम्स है, उस ड्रीम को पूरा करेंगे जब तक तभी घर जाएंगे सर।
पूरा करेंगे तभी घर जाएंगे। चलिए बहुत अच्छी बात है। आइए मैम, प्लीज वेलकम, आ जाइए, एक कदम आगे इधर आइए। नमस्कार मैम, क्या नाम है आपका?
नमस्कार सर। मेरा नाम संध्या सिंह, मैं कटनी से बिलोंग करती हूँ।
तो मैम आपसे जानना चाहूँगा कि आपको घबराहट तो नहीं होती इस बिजनेस से?
नो सर।
बहुत सारे लोग तो ताना भी मारते होंगे, पता नहीं कहाँ जा करके।
सर जी ताना मारना काम है लोगों का, लेकिन हमारा बिजनेस करना काम है हमारा।
आपका काम है बिजनेस करना।
यस सर.
बिजनेस आप कर रही हैं, बिजनेस अच्छा बढ़ रहा है, अच्छा हो रहा है, क्या सीखा है और क्या पाया आपने यहाँ से?
Yes sir. Yes sir. Yes sir. बहुत कुछ इस जगह से सीखी जो मैं बोलने का कॉन्फिडेंस मेरे पास नहीं था, घर पे जो रहती थी, लेकिन यहाँ आने के बाद मुझे खुद का कॉन्फिडेंस आया और साथ में इतने सारे लोगों को, मेरा सिर्फ एक ही मकसद है कि इस जगह पे जितने लोगों को मैंने कामयाब करने के लिए लाई हूँ उसको कहीं ना कहीं मेरे से भी ऊपर लेके जाऊँगी, इसके बाद ही इस इंडस्ट्री को छोड़ने वाली नहीं हूँ।
क्या बात है, क्या बात है। साथियों, आप सबको मैं एक बड़ी पते की बात बताऊं, डायरेक्ट सेलिंग के अंदर जब कोई व्यक्ति आता है ना, उसके पहले वो कक्षा 10, 9, 7, 12, B A, B A, B S C करके रहता है, लेकिन वो जुबान से बड़ा कमजोर रहता है। सही बात है? आप सब भी क्या डायरेक्ट सेलिंग के पहले बोल पाते थे क्या? पैर लड़खड़ाता था ना? हार्ट बीट बढ़ जाती थी ना? धड़कनें कमजोर हो जाती थी ना? लगता था सब काम कर लूंगा लेकिन बोलने वाला काम नहीं कर पाऊंगा। सही बात है? गरीब आदमी इसलिए मारा जाता है साथियों, क्योंकि उसके पास जुबान तो ईश्वर ने दिया है, लेकिन उसका उपयोग करना नहीं जानता है। और ज़्यादातर लोग जो आज सफल हुए सभी ने अपनी जुबान, वाक शक्ति का प्रयोग किया है। और डायरेक्ट सेलिंग सबसे पहले आपको बोलना ही सिखाता है। सही बात है? बोलना सिखाता है। चलिए सर आ जाइए, एक कदम आगे आइए। नमस्कार सर।
नमस्कार सर।
तो आप नौकरी करते, नौकरी की तैयारी करते, डायरेक्ट सेलिंग में आ गई, फंसते फंसाने, चूना लगाने, टोपी पहनाने, पता नहीं कौन कौन सा काम इसको लोग बोलते हैं। आप इस काम में क्यों चले आए सर?
सर मैंने यहाँ आकर के देखा कि यहाँ बहुत बढ़िया बिजनेस है और देखा जाए तो हम जाकर के चाहे हम सरकारी नौकरी करें या फिर प्राइवेट, एक हम दूसरे व्यक्ति के नौकर बन के रह जाते हैं।
हाँ जी। हम्म।
और दूसरी बात कि हम अगला व्यक्ति से परमिशन लेते हैं, पैसे मांगने मांगते हैं तो परमिशन लेते हैं कि भाई हमको पैसे चाहिए। और दूसरी बात, हम यहाँ आकर के जो डायरेक्ट सेलिंग करते हैं तो हम खुद के मालिक हैं सर.
खुद के मालिक बनने के लिए लोग डायरेक्ट सेलिंग कर रहे हैं।
यस सर.
सही बात है?
Yes sir.
क्योंकि नौकर चाहे गवर्नमेंट का हो चाहे प्राइवेट का हो, नौकर नौकर होता है। तो देख रहे हैं साथियों, और भी बहुत सारे लोग यहाँ पे हैं, कई सारे लोग अभी इधर से, मैं चाहूंगा कौन इधर से अपनी बात रखना चाहेगा। मैम नमस्कार, आप बताइए आप इस बिजनेस को क्यों कर रही हैं?
नमस्कार सर। बिजनेस हमें डायरेक्ट सेलिंग ही करना है सर, क्योंकि गाँव पे नौकरी करते हैं तो उसमें पैसा कमाते हैं, लेकिन उसमें ज़रूरत के लिए।
ठीक है, अभी आप नहीं हैं, है ना?
जी सर।
आइए इधर भी बहुत सारे लोग से मुलाकात। नमस्कार सर,
जी नमस्कार, मैं भूषण कुमार और पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट बिहार का रहने वाला हूँ। इस बिहार जी।
आप बिहार से हैं? एक बिहारी सौ पे भारी, क्या बात, पूर्णिया जिला से आप बिलोंग करते हैं।
जी।
तो मैं आपसे जानना चाहूँगा अपना राज्य, और अपना शहर लोग छोड़कर दिल्ली बम्बई जाते हैं नौकरी करने के लिए, और आप डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस करने के लिए उत्तर प्रदेश के महोबा जिले में आ गए, तो आप इसका बेनिफिट बताइए, क्या फ़ायदे हैं इसके?
जी। जी। सबसे बड़ी चीज़ है, हम डायरेक्ट, हम तो घर पे बहुत अच्छा सा नहीं पढ़ाई करते थे, स्टूडेंट थे, और डायरेक्ट सेलिंग करने का एक ही मकसद है, जो भी इंसान अगर कोई काम करता है या पढ़ाई करता है, अपना करियर के लिए करता है। आज अभी के डेट में देखा जाए इंसान पढ़ाई लिखाई में समय दे रहे हैं और उम्र पार कर जा रही, फिर भी करियर नहीं बन रहा। अभी पूरे भारत देश में 80 से 85 परसेंट लोग बेरोजगार हैं, वो पढ़ा लिखा डिग्री ग्रेजुएट होके, है कि नहीं?
हाँ जी, सही बात है।
तो हम उसी चीज़ को देखते हुए मेरा भी पढ़ाई बहुत अच्छा चल रहा था, लेकिन यहाँ पर 18 साल 20 साल पढ़ाई लिखाई के बाद बावजूद एक भी रिजल्ट हासिल नहीं हुआ। उस चीज़ों को देखते हुए डायरेक्ट सेलिंग के जब मैं फ्यूचर देखा और फ्यूचर को काम, फ्यूचर को देख के काम किया, यहाँ पर एक ही सोच के साथ काम किया, अगर जितना साल हम पढ़ाई में दे दिए, अगर यहाँ पे मुश्किल से अगर उससे आधा मेहनत भी अगर यहाँ पर एक साल, डेढ़ साल, दो साल कर दिए तो जो मुकाम उससे हासिल नहीं हो, डायरेक्ट सेलिंग से पूरा लाइफ का पूरा सपना पूरा हो सकता है और यहाँ के करियर बन सकता है, प्लस सात जनरेशन के लिए आप काम कर सकते हैं। आज अधिकतर इंसान बाहर में काम करता है तो जब तक शरीर में जान रहता है तब तक काम करता है कि नहीं?
क्या बात है, क्या बात है, इनके लिए जोरदार ताली बजाइए भाई, बहुत बढ़िया।
या और और इस जगह तो मैं बताना चाहता हूँ, अगर इस जगह काम करने से एक ही बेनिफिट है, एक इंसान बाहर में आ, या गवर्नमेंट जॉब करता है, कुछ भी करता है, चालीस साल के बाद रिटायर्ड हो जाता है, उसके आगे फ्यूचर ब्राइट नहीं होता है कि नहीं?
हाँ,
इस जगह पे काम करने से एक ही बेनिफिट है, जो लाइफ में पचास साल काम करे, यहाँ पर वन टाइम एक बार मेहनत करके पूरा सात जनरेशन बदल सकता है।
क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत खूब।
ठीक है, बाकी बेस्ट ऑफ लक, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो
हम सभी युवा से और सभी देशवासियों से हम एक ही चीज़ मैसेज देना चाहेंगे, आप भी अगर चाहते हैं कम समय में अपना सपनों को पूरा करने के लिए, अपना माँ बाप का सपना पूरा करने के लिए, तो एक बार डायरेक्ट सेलिंग में कदम रखिए। जो आप पूरे लाइफ में नहीं कर पाएंगे वो पाँच साल दस साल के अंदर एक बेहतर रिजल्ट बना के अपने माँ बाप का नाम और मान सम्मान पा सकते हैं।
क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत खूब, बहुत खूब। तो साथियों देख रहे हैं, उत्तर प्रदेश के महोबा जिले में आज मैं हूं मौजूद और आज बहुत सारे युवा भाई बहन से मुलाकात कर रहा हूं। निश्चित तौर से पूरे हिंदुस्तान में जिस तरह से डायरेक्ट सेलिंग की लहर दौड़ पड़ी है, ऐसे में आज बहुत लोग अपने जीवन को सजा और संवार रहे हैं। सबसे प्रथम चीज़ जो लोगों को मिल रही है वो वाक शक्ति, वो बोलने की वैचारिक क्रांति से पूरे भारत और पूरे भूमंडल पर धमाका मचाया जा सकता है। और आज सभी अल्फाजों के सौदागर बन रहे हैं, जो कभी बोला नहीं करते थे आज वो बोलना शुरू कर दिए हैं, अपनी बात रखने का सामर्थ्य पैदा कर लिए हैं। डायरेक्ट सेलिंग इससे बड़ी बात और क्या दे सकती है। तो शुरू हो रहा है ये जंग पूरे हिंदुस्तान में, पूरे हिंदुस्तान में एक नई क्रांति, एक नया जोश, नया उमंग युवाओं के भीतर। और पूरे भारत में अगर कोई एक प्लेटफॉर्म है जो लोगों को रोजगार दे सकता है, बीमारी और बेरोजगारी से बचा सकता है, तो उसका सिर्फ और सिर्फ एक नाम है, जिसका नाम है जिसका नाम है, जिसको अभी भी बहुत सारे रायचंद, ज्ञानचंद, होशियार चंद और बहुत सारे सलाहकार लोग बताते हैं काम ठीक नहीं है। तो कल की आपकी तैयारी होने वाली है। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार। Thank you so much everyone, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much. Photo लीजिए, फोटो।